Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 12th of July 2021. तो गाइज आज है तारीख 12 जुलाई 2021 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को इस टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, Telegram link के नाम से। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है अर्जेंटीना को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल होता जा रहा है। कल हमने डिस्कस किया था कि उत्तर प्रदेश एक नई पॉपुलेशन पॉलिसी लेकर आ रहा है और उसके रिगार्डिंग एक ड्राफ्ट को तैयार कर लिया गया है। उस ड्राफ्ट के अंदर काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया था कल हमने। नाउ अभी इस आर्टिकल में बात यह हो रही है कि जो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ जी, इन्होंने बोला ये जो नई पॉपुलेशन पॉलिसी है ये सभी सेक्शंस को दिमाग में रखते हुए तैयार करी गई है और बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पर स्टेप्स लेने वाले हैं जहाँ पर पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की बात की जाएगी। लगभग टारगेट रखा गया है 2021 से लेकर 2030 तक यहाँ पर हम लोग उत्तर प्रदेश के अंदर पॉपुलेशन को कंट्रोल करेंगे। इसके पीछे का रीज़न क्या है, सबसे पहला रीज़न तो देखो ये देखने को मिल रहा है, बहुत सारी रिपोर्ट्स लगातार पब्लिश हो रही हैं कि इंडिया जो है बहुत ही जल्दी ओवरटेक कर सकता है चाइना को अगर हम बात करें पॉपुलेशन के सेक्टर में तो। तो India one of the most population country हो सकता है पूरे के पूरे वर्ल्ड में। Then उसमें सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो आपको उत्तर प्रदेश का देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र आ जाता है। तो ये सारे स्टेट्स हैं जो कि टॉप पर आते हैं। तो फिर उसी वजह से उत्तर प्रदेश में आज के टाइम पर पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है, ऐसा यहाँ पे चीफ मिनिस्टर का कहना है। और भी बहुत सारे रीज़न बताए गए हैं और यहाँ पे बोला गया है पॉपुलेशन बढ़ती है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी बढ़ती हुई नज़र आती हैं, ये सारी चीज़ें भी बोली गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर होने वाली हैं। सबसे पहली बात यहाँ पे टारगेट रखा गया है कि 2030 तक जो फर्टिलिटी रेट है उसको डिक्रीज़ किया जाएगा। मतलब कि या आप कह सकते हो फर्टिलिटी रेट का मतलब है एक विमेन से कितने बच्चे जन्म ले रहे हैं, तो उसको यहाँ पर कम किया जाएगा। पहले तो यहाँ पे बोला गया है 2.7 से लेकर 2.1% किया जाएगा इसको 2026 तक, और फिर 1.7% किया जाएगा इसको 2030 तक। Then उसके बाद दूसरा यहाँ पर स्टेप ये बोला गया है कि देखो ये मॉडर्न कॉन्ट्रासेप्टिव प्रेवलेंस रेट को भी बढ़ाया जाएगा, मतलब कि एक तरीके से बर्थ कंट्रोल है उसको भी यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ता हुआ देखेंगे हम लोग। अभी यहाँ पर आप कह सकते हो 31.7% से लेकर इसको 45% तक किया जाएगा 2026 तक, यानी बर्थ को कंट्रोल किया जाएगा काफ़ी हद तक। उसी के साथ जो male method of contraception use है, ठीक है, तो उसको भी यहाँ पर आप देख पाओगे वो भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। Then उसके बाद जो मैटरनल मॉर्टिलिटी रेट है वो कम होगा, मतलब कि आप कह सकते हो कि बच्चे को जन्म देते हुए माँ की डेथ हो जाती है, तो ये चीज़ें भी आपको देख पाओगे कम होंगी। और उसी के साथ यहाँ पर ये बोला है जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है, यानी बच्चे का आप कह सकते हो जन्म होते हुए बच्चे की डेथ हो जाती है, तो वो चीज़ भी कम होती हुई नज़र आएंगी। और उसी के साथ जो अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट होता है, यानी कि पाँच साल से कम बच्चे का, पाँच साल से कम उम्र के बच्चे की डेथ हो जाती है, वो चीज़ भी कम होंगी, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। एक तरीके से पॉपुलेशन कम होगी तो फिर एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा होने वाला है, ये सारी चीज़ें आप लोग कह सकते हो। नाउ इनके द्वारा एक और स्टेटमेंट दिया गया है, वो ये है कि हम लोगों को देखो भूलना ये नहीं चाहिए बिल्कुल भी कि जिस तरीके से पॉपुलेशन बढ़ती है और उसी की वजह से गरीबी भी सोसाइटी के अंदर बढ़ती हुई नज़र आएगी, तो उसी वजह से इस चीज़ों को तैयार किया गया है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर चाइना ने प्रोटेस्ट किया है against the Dalai Lama's birthday celebration. आपको मालूम होगा भारत में जो है सेलिब्रेट किया है दलाई लामा का बर्थडे इस बार, और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी एक तरीके से ट्वीट करा था काफ़ी टाइम पहले, मतलब आप कह सकते हो कि अभी तो ये कुछ दिन पहले की खबर है, बट इससे पहले काफ़ी समय हो चुका था कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कोई ऐसा यहाँ पे सेलिब्रेशन किया हो, एक तरीके से कोई ऐसा यहाँ पर विशेष दी हो दलाई लामा को, लेकिन अब की बार ये पहली बार ऐसा देखने को मिला था। तो उसी वजह से चाइनीज़ ने यहाँ पर प्रोटेस्ट किया है। आप देख पाओगे चाइनीज़ नेशनल्स ने यहाँ पर अपना बैनर्स वगैरह लगाए और जो है प्रोटेस्ट किया है कहाँ पर, इंडस रिवर के आसपास, यानी कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है उस वाले एरिया के आसपास यहाँ पर प्रोटेस्ट देखने को मिला है, जबकि यहाँ पर इंडियन विलेजर्स जो हैं दलाई लामा का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे। और आप देख पाओगे कुछ प्रोटेस्टर्स इस तरीके से ये बैनर फ्लैग्स वगैरह लेकर यहाँ पर दिख रहे थे। तो इस टाइप की कोई पिक्चर है जो कि यहाँ पर द हिंदू ने पब्लिश करी है। ओके, क्या बोला गया है, जो चाइनीज़ हैं वो यहाँ पर बैनर्स डिस्प्ले कर रहे हैं कहाँ पर, एलएसी पर नियर the Demchok. Okay, तो उसके बारे में छोटा सा आर्टिकल है, फिलहाल इसमें कुछ इतना इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है जो कि हम लोग याद रख सकते हो, जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर देखो एक ये वाला आर्टिकल है ना, इसको हम लोग वर्ल्ड पेज पर डिस्कस करने वाले हैं। ये आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है, आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से भी यहाँ पे हम लोग सीखेंगे स्पेस टूरिज्म क्या होता है, इंडिया क्या कर सकता है स्पेस टूरिज्म में, बहुत सारी और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और ये आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। वो पेज नंबर आप कह सकते हो कि 14 वगैरह पे है, तो वर्ल्ड पेज पर हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं इस पूरे आर्टिकल के बारे में। नेक्स्ट यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल दिया गया है।
First report on compliance from Twitter, यानी कि अभी देखो ट्विटर ने पहली कंप्लायंस रिपोर्ट तैयार करी है, उसी वजह से ये आर्टिकल न्यूज़ में है। और साथ ही साथ ट्विटर ने अपॉइंट कर लिया है विनय प्रकाश को as its resident grievance officer for India. आपको मालूम होगा जो हमारे IT rules हैं 2021, इसके अंदर सभी सोशल मीडिया को क्या बोला गया है कि आपको ग्रीवेंस ऑफिसर्स को अपॉइंट करना होगा ताकि जो है कोई भी अगर दिक्कतें आती हैं तो वो ग्रीवेंस ऑफिसर्स जो है हैंडल कर सकें। लेकिन ट्विटर ने अभी तक कभी किसी को ऑफिसर्स को अपॉइंट नहीं किया था, लेकिन अभी यहाँ पर अपॉइंट कर लिया गया है, उसी वजह से ये आर्टिकल अभी आपको न्यूज़ में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जैसे कि मैंने आपको बताया IT rules लाए गए थे। क्या फुल फॉर्म है इसकी पूरी? Information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021। ठीक है, अब इसी के रिगार्डिंग यहाँ पर आप ट्विटर भी थोड़ी बहुत चीज़ें इंप्लीमेंट करता हुआ नजर आएगा, उसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। Then आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। नाउ ये आता है नेक्स्ट आर्टिकल और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से। देखो हुआ क्या है, केरला के अंदर अभी कुछ दिनों पहले एक जीका वायरस का केस कंफर्म किया गया था और पहला जीका वायरस का ये केस था। अभी क्या है, तीन और जीका के केसेस देखने को मिले हैं, मतलब ये केसेस थोड़े से बढ़ते जा रहे हैं और इनफैक्ट ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। और इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, जीका वायरस क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या है और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि हमारे एग्जाम से रिलेट करेंगी। और इसी के बेसिस पर आज का थंबनेल आप लोगों ने देखा ही होगा। ठीक है, चलो हम बात करते हैं जीका वायरस डिजीज़ के बारे में। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है और जीएस पेपर टू में खासकर हेल्थ सेक्शन से। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि अभी हाल ही में जीका वायरस डिजीज़ को रिपोर्ट किया गया था पहली बार केरला के अंदर, उसी वजह से न्यूज़ में था। अब अगर हम बात करें, सबसे पहली चीज़ आपको सीखनी है कि ये जीका वायरस क्या है। तो जीका वायरस एक मॉस्किटो बॉर्न फ्लेवी वायरस है, मतलब कि मच्छर से होने वाला ये वायरस है। ठीक है, और इसको सबसे पहले आइडेंटिफाई किया गया था युगांडा के अंदर 1947 में, मंकीज़ के अंदर आइडेंटिफाई किया गया था इसको सबसे पहले, ध्यान रखना। फिर उसके बाद ह्यूमंस के अंदर आइडेंटिफाई किया गया 1952 में, कहाँ पर? अगेन युगांडा के अंदर और तांजानिया के अंदर। ये आपसे क्वेश्चन बन सकता है, तो आपको याद रखना है, वन डे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। नाउ अगर हम बात करें ये जो वायरस है ट्रांसमिट कैसे होता है, तो देखो इसको ट्रांसमिशन के पीछे जो सबसे बड़ा एक प्राइमरीली रोल है वो है एडिस मॉस्क्यूटो का, यानी कि एक मच्छर है, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया ये वायरस मच्छर से होता है, लेकिन इसके पीछे का कौन सा स्पेसिफिक मच्छर है तो उसका नाम है एडिस मॉस्क्यूटो, जिसको हम लोग एडिस इजिप्टी भी बोलते हैं। ओके, यही मच्छर की वजह से डेंगू, चिकनगुनिया और येलो फीवर भी होता है। तो मतलब इतने सारे जो बीमारियां उसके कारण आपको ये इकलौता मच्छर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो ये जीका वायरस है ये मदर से लेकर फोटस तक ट्रांसमिट हो सकता है, मतलब कि कोई विमेन प्रेग्नेंट है, ठीक है, तो उसके जो वॉर्म में बेबी पल रहा है तो उस बेबी तक यहाँ पर एक आप कह सकते हो कि ये जीका वायरस जा सकता है, ट्रांसमिट हो सकता है। और आपको याद रखना है जो जीका वायरस से सबसे ज़्यादा खतरा है आज के टाइम पर वो प्रेग्नेंट वीमेन को ही है। उसी के साथ यहाँ पर ये सेक्सुअल कॉन्टैक्ट या फिर सेक्सुअल इंटरकोर्स से भी ये वायरस ट्रांसमिट हो सकता है।
या फिर कोई ब्लड प्रोडक्ट्स का ट्रांसफ्यूजन हो गया, या किसी ऑर्गन को आपको ट्रांसप्लांट करवाना है तो उसकी वजह से भी ये ट्रांसमिट हो सकता है। नाउ बात करते हैं सिम्टम्स की, तो जीका वायरस के क्या क्या लक्षण है। देखो लक्षण बहुत सारे हैं, सर में दर्द होगा, ठीक है, मसल्स जॉइंट पेन हो रहे हैं, और आप कह सकते हो फीवर, रैशेस, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। लेकिन ख़तरनाक चीज़ ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये जीका वायरस इन्फेक्ट कर चुका है, लेकिन उनके अंदर कोई भी सिम्टम्स डेवलप नहीं होते, कोई भी लक्षण डेवलप नहीं होते, तो ये खतरनाक चीज़ बन जाती है। अब देखो ये वाला जो सेंटेंस है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो जीका वायरस इन्फेक्शन है ये प्रेगनेंसी के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है, जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया, क्योंकि जो बच्चा होता है उसको ये बुरी तरह से अफेक्ट करता है। इनफैक्ट यहाँ पे बोला यह जा रहा है बच्चे को यहाँ पर कौन सी बीमारी हो जाती है, वो होती है माइक्रोसेफली। माइक्रोसेफली मतलब कि जो बच्चे का एक नॉर्मल हेड होता है, ठीक है, नॉर्मल हेड मतलब बच्चे का सर मान लो इतना बड़ा है, लेकिन उस नॉर्मल हेड से कहीं गुना छोटा सर होता है इस माइक्रोसेफली की कंडीशन में, ठीक है। ये नॉर्मल हेड है और यहाँ पर आप कह सकते हो ये बच्चे का मुँह है और ये छोटा सा, बहुत छोटा सा सर होता है, तो ये कंडीशन हो जाती है, यानी कि जो फॉर्मेशन है वो बहुत अलग तरीके से देखने को मिल जाती है और ये कहीं ना कहीं काफ़ी खतरनाक हो जाता है। देन उसके बाद आप ये भी चीज़ें मेंशन कर सकते हो कि सरकार कौन कौन से प्रोग्राम्स चला रही है, सरकार कौन कौन से इनिशिएटिव्स चला रही है जीका वायरस को टैकल करने के लिए। तो पहला यहाँ पर इनिशिएटिव है इंटीग्रेटेड डिजीज़ सर्विलेंस प्रोग्राम, जहाँ पर आप कह सकते हो कि जितने भी लेबोरेटरीज बेस्ड हैं, आईटी डिजीज़ सर्विलेंस सिस्टम है, इसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने का काम किया जाता है। मतलब कि ये जो सेटअप्स हैं ये क्या काम करते हैं, ये डिजीज़ को सर्विलेंस करते हैं, डिजीज़ के ऊपर निगरानी रखते हैं, इनको मॉनिटर करने का काम करते हैं। देन उसके बाद दूसरा इनिशिएटिव है national vector borne disease control programme. Obviously बात है, नाम से ही समझ में आ रहा होगा, ये एक नोडल एजेंसी है जो कि बहुत सारे डिजीज़ को कंट्रोल करने का काम करती है। और डिजीज़ कौन कौन सी हो गई, जैसे कि मलेरिया, डेंगू, लिम्फेटिक फिलेरियासिस, काला अजर, जापानीज एंसेफेलाइटिस, चिकनगुनिया, तो ये सारी चीज़ें हो गई। देन उसके बाद जो ये राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम है, ये भी एक one of the most important initiative है, ये भी आप कह सकते हो अंडर नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर में आता है। और साथ ही साथ ये भी एक सर्विलेंस है जो कि माइक्रोसेफली को मॉनिटर करता है। माइक्रोसेफली कौन सी कंडीशन है जो कि अभी हम लोगों ने देखा था। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ एक आर्टिकल ये है जहां पर डिस्कशन हुआ है नए आईटी रूल्स आज के टाइम पर आप देख पाओगे काफ़ी ज़्यादा एम्पावर कर रहे हैं और जो है ये यूज़र्स को भी प्रोटेक्शन देंगे, ऐसा यहाँ पर आईटी मिनिस्टर का कहना है। मतलब कि आईटी रूल्स काफ़ी अच्छे हैं आप कह सकते हो सिंपल शब्दों में। तो ये जो हमारे नए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन मिनिस्टर हैं, क्या नाम है, अश्विनी वैष्णव, ठीक है। अभी तक पहले दूसरे मिनिस्टर थे, अब यहाँ पर चेंज हो चुके हैं। आपको मालूम होगा कि वेडनेसडे में कैबिनेट रिशफल हुआ है, बहुत सारे मिनिस्टर्स को चेंज किया गया है। तो ये अश्विनी वैष्णव नए आईटी मिनिस्टर हैं। तो इन्होंने संडे में बोला है ये जो नई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स हैं ये काफ़ी बढ़िया हैं, ये एक तरीके से पावर्स प्रोवाइड करवाएंगे यूज़र्स को, एक तरीके से प्रोटेक्शन देंगे। यूज़र्स जो हैं काफ़ी सारे स्टेप्स उठा सकते हैं इन आईटी रूल्स के रिगार्डिंग। जो है एक तरीके से आईटी रूल्स में क्या डिस्कशन हुआ था, चाहे वो सोशल मीडिया हो या फिर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हो, वहाँ पर कंटेंट को मॉनिटर किया जा सकता है, वहाँ पर कंटेंट को रेगुलेट किया जा सकता है। तो इसमें यूज़र्स का काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा।
ये जो नए IT rules हैं ये आप कह सकते हो कि एक सेफ्टी को इंश्योर करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर ये जो सिस्टम है एक तरीके से ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर सोशल मीडिया की ज़्यादातर हो जाएगी और इंडिया के अंदर आप लोग देख पाओगे ये चीज़ें काफ़ी हद तक बेनिफिट प्रोवाइड करवाने वाली हैं। ये सारी चीज़ें बोली गई हैं IT minister के द्वारा। इन्होंने जो है रिव्यू किया है इस पूरे रूल्स को और अपने कलीग के साथ मिलकर यहाँ पे बातचीत करी है और उसी के साथ यहाँ पर ये सारी चीज़ें फिर आकर मीडिया में बताई हैं। ओके, उसी वजह से आर्टिकल आपको न्यूज़ में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ आते हैं। यहाँ पर डिस्कशन हुआ है जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है वो डिलीवर करने वाला है पहला बैच तीन लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स का। और ये जो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स है ये हमारी Indian army sorry Indian air force को दिए जाएंगे, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, उसी वजह से आर्टिकल न्यूज़ में है। अब हुआ क्या है, जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है ये आज के टाइम पर डिलीवर कर रहा है पहला बैच लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स का हमारी इंडियन एयरफोर्स को। ठीक है, जैसे यहाँ पर ये टेस्ट वगैरह कंप्लीट हो जाता है उसके बाद। और आपको ध्यान रखना है जो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स हैं ये किस चीज़ का पार्ट है, ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एक पंद्रह लिमिटेड सीरीज़ बना रही है। ठीक है, जिसको लिमिटेड सीरीज़ प्रोडक्शन बोला गया है। तो ये जो सीरीज़ है इसी के यहाँ पर आपको ये तीन पार्ट देखने को मिलेंगे। और ये जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है इसने एक लेटर रिसीव किया है जहां पर पांच एयरफोर्स और जो है एक तरीके से पांच आर्मी के लिए हेलीकॉप्टर्स को बनाया जा रहा है। ठीक है, इनको डिलीवर किया जाएगा और एक तरीके से ये पंद्रह लिमिटेड सीरीज़ प्रोडक्शन का ही पार्ट है। और यहाँ पर जितने भी हेलीकॉप्टर्स तैयार करे जा रहे हैं ये इंडियन एयरफोर्स को प्रोवाइड करवाए जाएंगे, इंडियन आर्मी को भी प्रोवाइड किया जाएंगे, उसी को लेकर यहाँ पर चर्चा है। साथ ही साथ बोला गया है कि आज के टाइम पर आप देख पाओगे कि लगभग मतलब ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा है। आप हम लोग डेटा देखें तो आर्मी को भी ज़रूरत है, प्लस जो है एयरफोर्स को भी ज़रूरत है कुछ इस प्रकार के हेलीकॉप्टर्स की, जो कि काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाले हैं। आईएएफ ने यहाँ पर बताया है कि उन लोगों को जो है लगभग 65 लाइट लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स की रिक्वायरमेंट है और आर्मी को जो है 114 हेलीकॉप्टर्स की रिक्वायरमेंट है, तो उसी को कहीं ना कहीं फुलफिल करता हुआ नजर आएगा। हालांकि जो अमाउंट है ये काफ़ी कम है, लेकिन हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इस चीज़ के ऊपर काम करता हुआ आने वाले टाइम पर भी नजर आएगा। आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे जो इंडियन एयरफोर्स है वो M I twenty five, M I thirty five ये रशियन अटैक हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल कर रहा है। ठीक है, फिर उसके बाद इंडियन ने आप कह सकते हो कि इसने बाईस A H six four E Apache attack helicopters को लाया था अपने फोर्स के अंदर। ठीक है, और आज के टाइम पर हमारा गोल ये भी है कि हमारी जो आर्मी है वो आने वाले टाइम पे भी 2023 तक जो है और भी अपाची हेलीकॉप्टर्स को परचेस करने वाली है, क्योंकि ये बढ़िया हैं। और इनसे क्या होगा, जो हमारे पुराने वाले हेलीकॉप्टर्स हैं जैसे कि चीता, चेतक हो गए, एक बहुत साल पुराने हो गए ये, तो इनको कहीं ना कहीं रिप्लेस करेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात देखने को मिलेगी। और इसमें एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का भी देखने को मिलेगा, क्योंकि ये भी ये लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स को बना रहा है। और हेलीकॉप्टर्स की खासियत काफ़ी अच्छी है क्योंकि इनका वज़न काफ़ी हल्का है, प्लस जो है यहाँ पर ये अटैक करने में भी काफ़ी ज़्यादा सक्षम रहेंगे।
जो हाई ऑल्टीट्यूड एरिया है वहाँ पर भी काफ़ी अच्छी तरीके से ये हेलीकॉप्टर्स वर्क करते हुए नजर आएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे एक आर्टिकल आता है जिसमें भी डिस्कशन किया गया, कांदाहार इवैक्यूएशन इज टेम्पररी। कल हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जहाँ पर अफगानिस्तान से रिलेटेड सिचुएशन के बारे में बातचीत करी थी। अफगानिस्तान के अंदर तालिबान का बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता जा रहा है, तालिबान ने बहुत सारे एरियाज़ को कैप्चर कर लिया है। ठीक है, अभी क्या हो रहा है, कांदाहार के अंदर भी बुरे हाल हो चुके हैं, कांदाहार को भी पूरी तरह से कैप्चर कर रहा है तालिबान। अब वो क्या रहा है, तालिब जो है कांदाहार के अंदर आपको बहुत सारे कंसुलेट देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट इंडिया का भी कंसुलेट है जिसके जो कि आप कह सकते हो एम्बेसी की तरह ही होता है, लेकिन कुछ फंक्शंस लिमिटेड होते हैं इसके। तो इंडिया का बहुत सारा स्टाफ आपको वहाँ पे कंसुलेट में देखने को मिलेगा। तो इंडिया ने अपने स्टाफ को वहाँ से बुला लिया है। क्यों बुला लिया है? क्योंकि आने वाले टाइम पे हो सकता है अफगानिस्तान के साथ इंडिया के कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाएं, उसी वजह से इंडिया ने अपने स्टाफ को वापस से रिकॉल किया है। तो यहाँ पे आज आर्टिकल ये है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है उनका कहना यह है कि जो ये इवैक्यूएशन है ये टेम्पररी बेसिस पे किया गया है, कोई ये परमानेंट नहीं है। ठीक है, कंसुलेट शटडाउन नहीं किए गए हैं। जैसे सिचुएशन इंप्रूव होती है, जैसे ही वहाँ पर अफगानिस्तान सरकार का कंट्रोल बनता है या फिर शांति सी और थोड़ी सी प्रोवाइड करवाई जाती है, तो उसके बाद वापस से लोगों को भेज दिया जाएगा। तो उसी के बारे में स्टेटमेंट दिया गया है कि ये सारी चीज़ें जो भी हुई हैं वो टेम्प्रेरी बेसिस पर हुई हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में बातचीत करी गई है, आपको मालूम होगा अभी कुछ टाइम पहले जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में ड्रोन अटैक हुआ था। तो यहाँ पर आर्टिकल ये बताता है कि उस ड्रोन अटैक के पीछे जो हाथ है वो लश्कर ए ताइबा का देखने को मिलेगा, साथ ही साथ पाकिस्तान आर्मी का भी कहीं ना कहीं आपको थोड़ा मोटा एलिमेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, तो कहीं ना कहीं इन सब की हेल्प है और ये जो लश्कर ए ताइबा है इसको हेल्प मिली थी आईएसआई से। ठीक है, तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर आईएसआई से हेल्प मिलने के बाद जो है ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये देखने को मिलेगी, ये एक जो ड्रोन अटैक था, ठीक है, इससे यहाँ पे नुकसान तो हुआ नहीं है, लेकिन नुकसान हो भी सकता था। इनफैक्ट हमारे दो जवानों को थोड़े से इंजर्ड हुए हैं, उसके बारे में भी यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। ये जो एक्सप्लोसिव डिवाइस थे, यहाँ पर ये रूफ टॉप पर, एक तो रूफ टॉप पर गिरा था, बिल्डिंग की छत पर गिरा था जिसमें छेद कर दिया था। एक किलो से भी कम का आरडीएक्स आपको देखने को मिलेगा जो कि ब्लास्ट हो गया था। सत्ताईस जून की ये बात है। ऐसी यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं जिसके बारे में ऑलरेडी हम काफ़ी बार डिस्कशन कर चुके हैं। नाउ ये टॉपिक भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से आप लोग में मेंस में क्वेश्चन बन सकता है किस टाइप से, देखो इस टाइप से। ये आर्टिकल आपका इंटरनल सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। जीएस पेपर टू, जीएस पेपर थ्री से इसको आप लोग रिलेट कर सकते हो। न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि अभी हमने देख लिया कि ड्रोन्स के थ्रू अटैक किया गया था जम्मू में। क्वेश्चन ये है, ड्रोन अटैक और कंसर्न्स के बारे में अगर हम बात करें, देखो ड्रोन अटैक को ये पहली बार नहीं था, बहुत सारे और भी इस तरीके के यहाँ पर ड्रोन्स वगैरह देखे गए हैं पाकिस्तान की साइड से जो कि आए हैं। ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान ने मतलब कि अटैक के बेसिस पर नहीं देखे गए, उन्होंने स्मगलिंग के बेसिस पर देखने को मिले हैं। ड्रग्स को स्मगल किया गया है और वेपन्स को स्मगल किया गया है इन माध्यम से। ठीक है, उसी के बाद यहाँ पर बोला गया है देखो गवर्नमेंट फिगर के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो लगभग 167 ड्रोन्स रिकॉर्ड करे गए हैं पाकिस्तान बॉर्डर के पास 2019 के अंदर, और 2020 में 77 ड्रोन्स को रिकॉर्ड किया गया था। तो आप समझ सकते हो काफ़ी हद तक ड्रोन्स को यहाँ पर भेजने की कोशिश की गई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे और क्या चीज़ें बताई गई हैं, देखो आज के टाइम पर ये जो ड्रोन अटैक है ये क्यों बढ़ रहे हैं, इसके पीछे का रीज़न क्या है, आपसे डायरेक्टली यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है। तो पहला रीज़न तो है चीपर, ये जो ड्रोन्स हैं ये बहुत ज़्यादा सस्ते होते हैं, इसी के बेसिस पर यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम लोग उसको कंपेयर करें कन्वेंशनल वेपन से तो काफ़ी ज़्यादा ये सस्ते देखने को मिलते हैं। उसके बाद रिमोटली कंट्रोल होता है, दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा भाई इसको रिमोट से कंट्रोल करके जो है यहाँ पे नुकसान पहुँचाया जा सकता है किसी और को, ठीक है। इससे क्या होगा, यहाँ पर जिसने भी ये काम किया है वो भी नहीं पकड़ा जाएगा, तो ऐसा भी यहाँ पर चीज़ें देखने को मिलती है, उस वजह से ड्रोन अटैक बढ़ते हुए नजर आएंगे। देन उसके बाद ईजी टू ऑपरेट इसका एक one of the main feature हो गया, यानी कि देखो आराम से इसको कोई भी चला सकता है और ऑपरेट आराम से कर सकता है, और डैमेज के बाद भी कोई इतना नुकसान होगा नहीं। तो फिर इनकी इन सारे कारणों की वजह से ड्रोन अटैक आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसने जो है कश्मीर के अंदर सात लोकेशन पर रेड मारी है, और रेड करने के बाद आप कह सकते हो बहुत सारे डिजिटल डिवाइसेस को सीज़ किया गया है, और वो डिजिटल डिवाइसेस बिलोंग करते हैं आईएसआईएस को, यानी कि Islamic State of Iraq and Syria को। और आप कह सकते हो कि इन्होंने यहाँ पर ये कट्टर चीज़ों को फैलाने की कोशिश करी है, ऑनलाइन यहाँ पर एक प्रोपेगेंडा फैला सकते हैं, यानी कि मतलब, मतलब आप कह सकते हो बहुत सारा आ, सामान जैसे कि डिजिटल इक्विपमेंट, जैसे कि phones, mobile phones, tablets, laptops, hard disk, T shirts, ऐसी चीज़ें मिली हैं जिसके ऊपर आईएसआईएस का लोगो आपको देखने को मिलेगा। ये सब रिकवर किया गया, सीज किया गया एनआईए के द्वारा, नेशनल इन्वेस्टिगेशन के द्वारा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना ये केस रजिस्टर किया गया था एनआईए के द्वारा 29 जून 2021 में। उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर चीज़ें चल रही हैं, छानबीन करी गई तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मिली हैं, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि इससे काफ़ी ज़्यादा कट्टरपंथी भी फैलाई जा सकती है और इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो सकता था, बट यहाँ पर चीज़ों को अभी के लिए क्या कर लिया गया है, अभी के लिए जो है इनको सीज़ किया गया है। अब यहाँ पर इस टॉपिक के रिगार्डिंग आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। लक्ष्मीकांत पॉलिटी अगर आप लोग पढ़ते हो तो फिर वहाँ पर आपको पूरा का पूरा ये चैप्टर देखने को मिलेगा। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को बनाया गया था नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एक्ट 2008 के अकॉर्डिंग में। ध्यान रखना है, एक सेंट्रल एजेंसी है जिसका काम है इन्वेस्टिगेट करना, और ख़ासकर उन केसेस को जो कि आप कह सकते हो कि इंडिया की टेरिटरी के खिलाफ, इंडिया की सोवरेंटी के खिलाफ अगर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। मान लो कोई भी केस है जो कि इंडिया की सोवरेंटी के खिलाफ, इंडिया की सिक्योरिटी या फिर इंडिया की इंटीग्रिटी के खिलाफ वर्क कर रहा है, तो उसके खिलाफ यहाँ पे कार्रवाई करता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। ओके, साथ ही साथ हाई क्वालिटी स्मगलिंग वगैरह भी देखने को मिल जाती है, ठीक है। आप कह सकते हो कि इंडियन करेंसी की स्मगलिंग वगैरह देखने को मिल जाती है, उसको भी यहाँ पर टैकल करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि ये आतंकवाद को भी टैकल करता है। जैसे कि आज के ये जो आर्टिकल है यहाँ पर भी आपको टेररिज्म से ये लड़ता हुआ नजर आएगा।
तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का मेन काम टेरर से कॉम्बैट करने का भी आपको देखने को मिलेगा। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है, कुछ ब्रांचेस इसके जैसे कि हैदराबाद, गुवाहाटी, कोची, लखनऊ और भी जगह पर। और एनआईए की ज़रूरत क्यों थी? बिल्कुल थी, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो स्मगलिंग थी वो बढ़ रही थी, चाहे वो आर्म्स की हो, चाहे वो ड्रग्स की हो, चाहे वो करेंसी की हो, चाहे वो और भी कोई चीज़ हो, तो स्मगलिंग बढ़ती जा रही थी। साथ ही साथ मुंबई के अंदर टेरर अटैक्स बढ़ रहे थे 2008 के। अब मुंबई के टेरर अटैक आपको मालूम होगा, उसकी वजह से हम लोग एन आई ए को लेकर आए हैं। ठीक है, इसका मेन काम हमने बता ही दिया है कि जो टेरर है उसको टैकल करने का ये काम करता है। नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ चलते हैं और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। तो पेज नंबर टेन पर एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। अभी क्या हुआ है, ये आप कह सकते हो कि कर, कर्फ्यू को लगाया गया और उसके बाद दूसरे साल ये जो इवेंट है, यानी कि ये जो रथ यात्रा निकाली गई है पुरी के अंदर, ठीक है, ये रथ यात्रा एक तरीके से बिना भक्तों के निकाली गई है, बिना डिवोटीज़ के निकाली गई है, तो उसके बारे में यहाँ पे चर्चा हो रही है। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख पाओगे कि एनुअल रथ यात्रा जो कि होती है, जहाँ पर आप कह सकते हो ये जो रथ है उसको सजाया जाता है, वहाँ पर लॉर्ड बलभद्रा होते हैं, लॉर्ड जगन्नाथ होते हैं, ठीक है, जगन्नाथ यात्रा बोलते होंगे, देवी सुभद्रा होती हैं, ठीक है, इनको एक तरीके से ग्रैंड रोड पर निकाला जाता है, ठीक है, एक झांकी टाइप की चीज़ें निकाली जाती हैं या कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो फिर उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर यह बोला गया है कि जब इनको रोड पर निकाला गया, ठीक है, हर साल ये होता है इवेंट, बहुत सारे भक्त जो है इकट्ठे होते हैं साथ में, लेकिन अब की बार यहाँ पर फिर से कोई भी इकट्ठा नहीं हुआ कोविड की वजह से। और जो लाइन वगैरह है, मतलब इकट्ठे होने को तो तैयार थे सब लोग, लेकिन जो है रोड्स वगैरह सबको ब्लॉक कर दिया गया, कर्फ्यू पूरी तरह से इम्पोज कर दिया गया, संडे से लेकर ट्यूसडे का पूरी तरह से वहाँ पे कर्फ्यू लगा दिया गया है ताकि जो है लोग इकट्ठे ना हो। और इनफैक्ट सब लोगों को पहले से यहाँ पे बोल दिया गया है कि आप लोगों को जो भी खाना पीना, जो भी आपके एसेंशियल्स है वो आप लोग स्टोर करके रख लो दो तीन दिन के लिए, क्योंकि फिर बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा, पूरी तरह से कर्फ्यू लग जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी और यहाँ पर उसी के रिगार्डिंग ये चीज़ें बताई गई हैं। नेक्स्ट आर्टिकल क्या है, आते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। तो अभी मैंने आपको सिचुएशन बता दी है अफगानिस्तान के अंदर क्या चल रही है। अभी हमने डिस्कशन किया है कि आ, क्या क्या वहाँ पे हो रहा है। तालिबान का कंट्रोल काफ़ी ज़्यादा बढ़ता आ रहा है, तालिबान जो है चीज़ों के ऊपर कब्जा काफ़ी तेज़ी से करता हुआ आ रहा है। नाउ यहाँ पे बात यह है कि जो ये काबुल एयरपोर्ट है, यानी कि जो अफ़गानिस्तान की कैपिटल है वो आपको काबुल देखने को मिलेगी। जो वहाँ पे एयरपोर्ट है वहाँ पे एंटी मिसाइल सिस्टम को लाया जा रहा है ताकि जो है ये जो तालिबान है अगर मिसाइल अटैक करता है तो यहाँ पर उस मिसाइल अटैक से जो है हम लोग ये जो अफ़गानिस्तान है ये बच सके। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो और साथ साथ यहाँ पर और भी इंफॉर्मेशन दी गई है जो कि हमने कल भी डिस्कस करी थी कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान है उसने क्लेम ये किया है कि इसने 85% जो कंट्री है उसको कैप्चर कर लिया, उसको क्लेम कर लिया है।
और आने वाले टाइम पे लगातार इसको कैप्चरिंग करता हुआ जाएगा, ठीक है। और उसी के साथ यहाँ पर जो अफ़गानिस्तान है, अफ़गानिस्तान की फोर्सेस ने जो काबुल के अंदर एयरपोर्ट है वहाँ पर एंटी मिसाइल सिस्टम को लॉन्च कर दिया है और एंटी मिसाइल सिस्टम लगातार वर्क कर रहा है संडे के रात दो बजे से ही, ठीक है। आप कह सकते हो फिर उसके मतलब इतना ज़्यादा यहाँ पे टेंशन क्रिएट हो रही है और उसी की वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो ये मिसाइल अटैक्स हैं इनको रोका जा सकता है और तालिबान के आपको रेगुलर अटैक देखने को मिलेंगे अफगानिस्तान के ऊपर, तो फिर उसी वजह से ये सारे स्टेप्स उठाए जा रहे हैं। नेक्स्ट एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये होने वाला है जहां पर बात हुई है रिचर्ड ब्रैंसन के बारे में। तो रिचर्ड ब्रैंसन जो है पहली बार स्पेस टूरिज़्म के लिए गए और ये स्पेस टूरिज़्म रेस में ऐसे पहले व्यक्ति हो गए हैं, ठीक है। अभी आपको मालूम होगा 20 जुलाई को जो जेफ बेजोस हैं, ठीक है, अमेज़ॉन के जो कि मालिक हैं, वो भी जाने वाले हैं आ, अपनी जो कंपनी है ब्लू ओरिजिन उसके माध्यम से स्पेस टूरिज़्म में। लेकिन अभी के लिए रिचर्ड ब्रांसन ने पहले उनसे पहले ये स्टेप उठा लिया है। और साथ ही साथ एक विमेन है जिनका नाम है बंदला, ये इंडियन ओरिजिन विमेन है और यहाँ पर आप कह सकते हो ये भी थर्ड विमेन बन चुकी हैं जिन्होंने स्पेस में फ्लाई किया। नाउ अब इस टॉपिक को हम लोग थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। तो यहाँ पर ये आर्टिकल आपके लिए स्पेस टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से, जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाने वाला है। एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे बहुत सारे मैं नोट्स वगैरह प्रोवाइड करवा देता हूँ। तो ये सारे नोट्स वगैरह आपको एक टेलीग्राम चैनल है Deepak Yadav Education नोट्स, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वो सारे नोट्स आपको वहाँ पर भी मिल जाते हैं, तो जाकर उसको भी ज्वाइन कर लिया करो। तो वह भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारे नोट्स अगर आप लोग दूसरे वीडियोज़ देखते हो जो कि पेड वीडियोज़ हैं या फिर बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पर वीडियोज़ देखते हो, तो ये सारे पेड नोट्स हैं, ठीक है। मैंने खुद देखे हैं, ये सारी चीज़ें आपको पेड में पढ़ाई जा रही हैं, तो यहाँ पे आपको फ्री में मिल रही है। हाँ फिलहाल ये होता है कि हाँ फ्री में मिल रही है तो फिर बेकार होगी, वो हमारी थोड़ी सी ल, मतलब थिंकिंग एबिलिटी हो चुकी है। लेकिन ए, मतलब बहुत टाइम हो जाता है। मैं कोशिश यही करता हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मैटर ऐसा दे सकूँ जो कि आपके एग्ज़ाम से रिलेट हो सके और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें सर्च वगैरह करके मैं आपको एग्ज़ाम से रिलेट करके ये सारी चीज़ें दे देता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर स्पेस टूरिज़्म के रिगार्डिंग आ गया, आर्टिकल पढ़ने से काम नहीं चलेगा। अब स्पेस टूरिज़्म के बारे में आपको बहुत सारी चीज़ें भी यहाँ पर पढ़नी पड़ेंगी जो कि आप लोग अपने मेंस में लिख सको, ठीक है। आपको पहले से स्ट्रक्चर एक तैयार करके रखना पड़ेगा। तो यहाँ पर मेरी कोशिश होती है मैं आपको बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी प्रोवाइड करवा पाऊँ, एक मतलब पका पकाया सब कुछ मिल जाए। लेकिन यहाँ पर और चीज़ें पेड मिलती हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है, अच्छे से फोकस करना है वीडियोज़ के ऊपर डेली बेसिस पर। नाउ बात करते हैं स्पेस टूरिज्म की, तो ये आर्टिकल जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। स्पेस टूरिज्म अगर हम बात करें इसका मतलब, तो इसका मतलब है ये ह्यूमंस जो हैं वो ट्रैवल करेंगे स्पेस के अंदर, अंतरिक्ष के अंदर, ठीक है। और ऐसे ही घूमने के लिए जा रहे हैं भाई, जैसे झूला झुलाया जा रहा है वैसे यहाँ पर स्पेस में घूमने के लिए जा रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कर्मन लाइन वगैरह, वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे क्या होती हैं वो सब चीज़ें, ठीक है। एक तो यहाँ पर बिजनेस पर्पज़ के लिए स्पेस टूरिज्म को बढ़ जाएगा। देखो एक तरीके से क्या होगा, कोई प्राइवेट कंपनी है जो कि स्पेस टूरिज्म कर रही है, यानी जा रहा है रॉकेट जा रहा है स्पेस से घूम के आ जा रहा है तुरंत ही नीचे, ठीक है। तुरंत सिर्फ आप नज़ारा देख रहे हो स्पेस का और वापस से नीचे आ जा रहे हो। तो फिर क्या हो रहा है, ये सब स्पेस टूरिज्म बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है।
इससे जो है बिजनेस वगैरह भी बढ़ता हुआ नजर आएगा जो भी प्राइवेट कंपनीज़ हैं। और आज के टाइम पर आपको ध्यान रखना है तीन प्राइवेट कंपनीज़ हैं जो कि स्पेस टूरिज्म कंडक्ट करती हैं। एक है ब्लू ओरिजिन, ठीक है, अब जो ब्लू ओरिजिन कंपनी है वो जेफ बेजोस की आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। उसके बाद जो है नेक्स्ट यहाँ है गैलेक्टिक, ठीक है, और ये जो गैलेक्टिक है ये आज न्यूज़ में है क्योंकि इस गैलेक्टिक के माध्यम से, ये जो गैलेक्टिक कंपनी है इसी के माध्यम से जो है रिचर्ड ब्रांसन ने टेक ऑफ किया। देन उसके बाद स्पेस एक्स की बात करें तो स्पेस एक्स जो कि इलॉन मस्क की है, ठीक है, तो यहाँ पर ये कंपनीज़ हैं जो कि आप कह सकते हो स्पेस टूरिज़्म को लेकर वर्क करती हैं। अब देखो पहले कौन कौन से, यानी प्रीवियस स्पेस टूरिस्टर कौन कौन से हैं जो कि पहले यहाँ पर स्पेस में जा चुके हैं। तो फर्स्ट स्पेस टूरिस्ट हैं, ध्यान रखना है, यूएस मिलेनियर डेनिस टीटो नाम है, जो कि 2001 में लगभग 20 मिलियन यूएस डॉलर्स प्रोवाइड करवा के गए थे। देन उसके बाद आपको देखने को मिलेगा टीटो के बाद और भी बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, जिन्होंने यहाँ पर स्पेस के अंदर ट्रैवल किया, तो ये आपको ध्यान देना है। फिर उसके बाद यहाँ पर इसके सिग्निफिकेंस के बारे में अगर हम बात करें तो स्पेस टूरिज़्म का आज के टाइम पर बहुत बड़ा मार्केट हो चुका है और ये मार्केट लगभग 2.4 मिलियन पीपल का हो चुका है, तो ऐसे यहाँ पे बोला गया। देन उसके बाद टेस्टिंग की बात करें तो ये आपको बहुत सारी टेस्टिंग वगैरह भी प्रोवाइड करवा देता है, ठीक है, और आप कह सकते हो कि इसमें मतलब कि टेस्टिंग वगैरह के माध्यम से भी हमारे लिए ज़रूरत हो जाता है और बहुत तरीके से ये बढ़ता हुआ आने वाले टाइम पे भी नज़र आएगा हम लोगों को। कंसर्न की बात करें, चिंता वाली बात यह है क्लाइमेट चेंज की। क्लाइमेट चेंज क्यों है? क्योंकि जो रॉकेट वगैरह जा रहा है ये रॉकेट काफ़ी पोल्यूशन क्रिएट करेगा, एमिशन क्रिएट करेगा और ये एमिशन कभी भी बारिश या हवा से वॉश अवे नहीं होने वाला। तो इससे क्या होगा, एटमॉस्फेयर पोल्यूट हो रहा है और एटमॉस्फेयर पोल्यूट होगा तो ऑब्वियस सी बात है आपका हेल्थ भी डैमेज होगा, तो उसी के बारे में यहाँ पे चर्चा करी गई है, ठीक है। तो स्पेस टूरिज्म के बारे में ध्यान दिया। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं स्पेस टूरिज्म एग्जैक्टली हो कैसे रहा है आजकल के टाइम का। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ ब्लू ओरिजिन का, जो कि अभी देखो ये तो हो चुका है, मैं एग्जाम्पल देता हूँ जो बीस जुलाई को ब्लू ओरिजिन का यहाँ पे स्पेस टूरिज्म होने वाला है, जो कि जेफ बेजोस हैं, ये स्पेस में जाएंगे, वो किस प्रकार से जाने वाले हैं चर्चा करते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया जो ये ब्लू ओरिजिन कंपनी है वो आपको जेफ बेजोस की देखने को मिलेगी। कुछ इस टाइप का यहाँ पर ये रॉकेट के ऊपर का हिस्सा है जिसके अंदर ये चार लोग बैठेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने आपको दिखाया ये रॉकेट है और इस रॉकेट के ऊपर का हिस्सा है, इसको कैप्सूल बोला जाता है, इसके अंदर चार लोग बैठेंगे। और अब आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर ध्यान देना है। देखो ये हमारा एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर के ऊपर आपको बहुत सारी लेयर्स देखने को मिलती हैं। कौन कौन सी, एक होती है troposphere, then stratosphere, then mesosphere, और मीजोस्फेयर के ऊपर होती है कर्मन लाइन, ठीक है। कर्मन लाइन आपको 100 किलोमीटर, यानी कि आप एटमॉस्फेयर, ये अर्थ का एटमॉस्फेयर है, इससे ऊपर जाओगे 100 किलोमीटर के बाद आपको ये कर्मन लाइन मिल जाएगी। और देखो रिसर्चेस ये बताती हैं, मानना यह है कि कर्मन लाइन के बाद ही क्या होता है, स्पेस शुरू हो जाता है। कर्मन लाइन के बाद अंतरिक्ष शुरू हो जाता है।
ठीक है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो आपका क्वेश्चन ये होगा, जो जो भी हम लोग सैटेलाइट भेजते हैं, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है हमारा, वो सब कहाँ है? वो सब हमारा 100 किलोमीटर दूरी पर ही है। तो ऐसा नहीं है, वो तो एग्जैक्टली स्पेस में आपको देखने को मिलेगा। क्या बोला मैंने, कर्मन लाइन से इधर की साइड, अगर हम कर्मन लाइन से एक कदम आगे बढ़ा दिया यहाँ पर तो भी आप स्पेस में पहुँच गए। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, ये सारी चीज़ें, ये आपको कम से कम 410 किलोमीटर की दूरी पर ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, अब आपको ध्यान देना है, ये जो 20 जुलाई को रॉकेट जाने वाला है ब्लू ओरिजिन वाला, ये कैसे जाएगा? ये इसका नाम न्यू शेफर्ड है। ठीक है, ये ब्लू ओरिजिन कंपनी का है, नाम इसका न्यू शेफर्ड है। तो ये रॉकेट कुछ इस प्रकार से जाएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये रॉकेट है, इसके ऊपर कैप्सूल लगा हुआ है, इस तरीके से ये उड़ेगा। यहाँ पे ऊपर आपको कर्मन लाइन देखने को मिलेगी। ये रॉकेट यहाँ तक पहुँचेगा और इसके बाद ये जो कैप्सूल है इसको ऊपर फेंक देगा। ठीक है, प्रेशर से ऊपर फेंक देगा और ये रॉकेट इस प्रकार से नीचे आ जाएगा। अब क्या होगा, ये जो कैप्सूल है ये ऐसे घूम के आ जाएगा। कर्मन लाइन से ऊपर क्या है, कर्मन लाइन से ऊपर है स्पेस, अंतरिक्ष है। तो ये कैप्सूल क्या होगा, अंतरिक्ष से घूमकर वापस से नीचे आ जाएगा। आप कहोगे नीचे धड़ाम से गिर जाएगा तो मर नहीं जाएंगे, तो ऐसा नहीं है, पैराशूट खुलेगा और पैराशूट के बाद ये धीरे धीरे आराम से उतर जाएगा, रॉकेट भी आ जाएगा और ये कैप्सूल भी उतर जाएगा। भाई घूम आया स्पेस में, बस इतनी सी देर के लिए आप लोग यहाँ पर स्पेस से घूम के आ रहे हो। तो यही चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हो जाता है स्पेस टूरिज्म के सेक्टर, जैसा झूला झुलाया जाता है ना, बिल्कुल उसी प्रकार से ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। ना अभी भी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो क्या है, चलो मैं आपको वो भी बता देता हूँ, क्योंकि छोड़ेंगे हम कुछ नहीं। तो स्पेस टूरिज्म के बारे में देखोगे, सब मैंने Deepak Yadav Education नोट्स वाले चैनल पर सेंड कर दिया, चाहे वो जितने भी पिक्चर्स वगैरह हों या जो भी चीज़ें हों। ठीक है, ये ड्रोन अटैक वगैरह सब कुछ। अभी यहाँ पे देखो, ये जो ब्लू ओरिजिन वाला रॉकेट है वो ये वाला है। अभी जो कि ट्रैवल किया है वो है वी एस एस यूनिट। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है, ये जो रॉकेट है ब्लू ओरिजिन वाला जिसका नाम है न्यू शेफर्ड, और जो ये गैलेक्टिक कंपनी का रॉकेट है ये है वी एस एस यूनिटी, जो कि अभी ट्रैवल कर चुका है। ठीक है, जो कि न्यूज़ में है वो ये वाला रॉकेट है। इसकी खासियत देखोगे तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा रॉकेट जा रहा है, रॉकेट स्पेस में आकर ट्रैवल कर कर फिर आप कह सकते हो कि वो ही लगभग दो क्रू इसके अंदर हो सकते हैं, चार पैसेंजर स्पेसेस हो सकते हैं, और जो है ये वापस से पूरा का पूरा प्लेन है वो नीचे लैंड हो जाता है। तो इसके बारे में चर्चा है और ये कुछ अलग प्रकार से होता है ब्लू ओरिजिन वाला, जो कि अभी हमने डिस्कस किया। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, I hope आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर नई नई जानने को मिली होंगी। फिर आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन पर, क्योंकि मंडे है, मंडे में इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल आते नहीं है। देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नाउ ये है आज का पहला आर्टिकल जिसमें बात करी गई है Kerala model for an anti discrimination law. तो इसके बारे में डिस्कशन होगा कि किस तरीके से केरला ने एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ को ख़त्म करने का काम किया है, uh, जो है बाकी जगह पर ये सारे स्टेप्स कैसे उठाए जा सकते हैं। उसके बाद सेकंड आर्टिकल में बात करेंगे इटली रोम के बारे में, ठीक है, और जापान के बारे में। फिर थर्ड आर्टिकल आपका ये वाला देखने को मिलेगा। तो ये तीन आर्टिकल हो जाते हैं आज के काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट।
पहला आर्टिकल बात करता है एंटी डिस्क्रिमिनेशन। अब देखो पहले आपको इस वर्ड का मतलब समझना है। डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव होना, ठीक है, कास्ट, रिलीजियस, इन सब चीज़ों के बेसिस पर। अब क्या है एंटी डिस्क्रिमिनेशन मतलब कि इस डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ काम करना। तो केरला, केरला जो है यहाँ पर इसके खिलाफ यहाँ पे काम करता हुआ नजर आएगा। आर्टिकल लिखा गया है शशि थरूर और अरविंद कुरियन अब्राहम जी के द्वारा। तो यहाँ पर इसके बारे में चर्चा होगी। तो आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारे लोग हैं जिसके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन होता है। देखो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। मान लो कि जैसे एक क्वालिफाइड पर्सनल है, कोई सॉरी एक क्वालिफाइड प्रोफेशनल है जिसको रिजेक्ट कर दिया गया जॉब से, या फिर कोई स्टूडेंट्स हैं जिनको फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही है कैंपस में, ठीक है, क्यों? क्योंकि उनकी कास्ट और एथनिसिटी की वजह से, या फिर कोई एयर होस्टेस है जिसको डिसमिस कर दिया जाता है उसके वेट की वजह से। लेकिन बात ये करी गई कि अगर उसी की जगह पर कोई मेल है तो मेल को अपॉइंट कर लिया जाता है, मतलब फीमेल के प्रति डिस्क्रिमिनेशन हो गया कास्ट के बेस पर, एथनिसिटी के बेस पर, और आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो ये तो आपको डिस्क्रिमिनेशन का मतलब समझ में आया। नाउ अब यहाँ पे बात करते हैं फॉर्म्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन की। देखो कुछ इंसिडेंट्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कॉमन हैं हमारी सोसाइटी के अंदर, काफ़ी ज़्यादा सेपरेशन आपको देखने को मिलेगा और बहुत ही चुप्पी वाला सेपरेशन है ये। अगर हम बात करें जेंडर, सेक्सुअल ओरिएंटेशन या ईटिंग प्रेफरेंस के मामले में अगर हम बात करें तो आपको बहुत ज़्यादा भेदभाव देखने को मिल जाता है, ठीक है। बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। और उसी के साथ जो ये हाउसिंग डिस्क्रिमिनेशन प्रोजेक्ट है, कहाँ पर, जिंडल ग्लोबल लॉ स्कूल के अंदर, इसने यहाँ पर बताया है कि जो डिस्क्रिमिनेशन है वो किस तरीके से कंट्री के अंदर बढ़ रहा है, तो उसके बारे में यहाँ पर चर्चा हुई है, मैं आपको आगे डिस्कस करके बताऊँगा। साथ ही साथ एक हाल ही में प्यू रिसर्च सेंटर रिपोर्ट आई थी जिसने यहाँ पे कंफर्म किया कि इंडिया के अंदर आप देख पाओगे बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन वगैरह देखने को मिल जाता है। और लगभग जो सेक्शन 377 है ऑफ इंडियन पिनल कोड, इसको हालांकि यहाँ पर रीड डाउन किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा, लेकिन फिर भी आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। खासकर यहाँ पर सेम सेक्स हो गया या फिर जो L G B T Q I plus community हो गया, ठीक है, इनको भी काफ़ी हद तक सपोर्ट प्रोवाइड करवाई गई है, लेकिन फिर भी आपको ये काफ़ी हद तक डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव देखने को मिल जाएगा। देन उसके बाद जो आर्टिकल 15 क्लॉज 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, of the constitution of India, ये भी यहाँ पर रोक लगाता है स्टेट्स को कि आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते किसी भी इंडिविजुअल के प्रति। आप कह सकते हो कि कौन-कौन से बेसिस पर, चाहे वो religion, caste, race, sex, place of birth हो गया, तो ये सारी चीज़ों के प्रति आप लोग किसी के प्रति भेदभाव नहीं कर सकते हो। ये सब हमारे आर्टिकल के अंदर दिया गया है, आर्टिकल 15 के अंदर। तो ये कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। लेकिन फिर भी क्या हो रहा है, आपको देखने को मिलेगा ऐसे डिस्क्रिमिनेशन हमेशा से ही देखने को मिलते हैं और आ, आ, मिलते हुए आज के टाइम पर देखने को आ रहे हैं, ठीक है। फिजिकल अपीयरेंस हो गया, डिसेबिलिटी हो गई या पर्सनल का कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई, ठीक है, तो ये पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई, इन सब बेसिस पर आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, ये हमारा आर्टिकल 15 बोलता है। लेकिन यहाँ पर चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं होती हैं। डिस्क्रिमिनेशन को समझने के लिए आपको ये देखना है कि देखो ये कोई सिंगल एक्सेस के थ्रू नहीं होता, यहाँ पर जो डिस्क्रिमिनेशन है ये कंबाइंड बेसिस पर होता है, ठीक है। आपको देखने को मिलेगा कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कंबाइंड डिस्क्रिमिनेशन आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है, दो या दो से ज़्यादा ग्राउंड्स पर यह डिस्क्रिमिनेशन भेदभाव होता है। लास्ट अप्रैल में जो सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट था Patan Jamal Vali versus state of Andhra Pradesh का जो केस हुआ था, वहाँ पर रिकग्नाइज़ किया गया कि ये जो इंटरसेक्शनल डिस्क्रिमिनेशन है, डिस्क्रिमिनेशन होता है खासकर पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर जो कि दलित वुमेन फेस कर रही हैं आज के टाइम पर, ठीक है। और ये सब कैटेगरी के अंदर इन डिस्क्रिमिनेशन को एक तरीके से रोका जाए, ठीक है, इन सब चीज़ों के ऊपर यहाँ पर चर्चा की गई थी, ठीक है, क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता हुआ नजर आएगा, इसका काफ़ी बुरा इम्पैक्ट पड़ता है सोसाइटी के ऊपर इन सब भेदभाव का। अब यहाँ पे क्या क्या रेमेडीज़ हैं जो कि जिनकी ज़रूरत है डिस्क्रिमिनेशन को रोकने के लिए। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ये आप लोग देख पाओगे बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ में आपको देखने को मिल जाएगा। इसकी लीगल वेराइटी रेमेडी की अगर हम बात करें तो किन किन चीज़ों से रोका जा सकता है, तो comprehensive anti discrimination legal framework हम लोग ला सकते हैं, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस ला सकते हैं जो कि इस पूरा जो गैप है ना आज के टाइम पर लीगल के अंदर, ये जो भी हमारे पास लॉज हैं इसके अंदर जो लंबा सा गैप आपको देखने को मिलेगा, ताकि हम लोग जो जि, जिस गैप की वजह से आज के टाइम पर इस डिस्क्रिमिनेशन को रोक नहीं पा रहे हैं तो इसको हम लोग रोक पाएंगे। तो हमें एक बहुत ठोस रूल्स की ज़रूरत है। साथ ही साथ यहाँ पे चर्चा करी गई है कि सचर कमेटी के बारे में, जो सचर कमेटी है 2006 के अंदर, उसने रिकग्नाइज़ किया है कि हम लोग को ज़रूरत है एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ की, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम पर डिस्क्रिमिनेशन काफ़ी बढ़ेगा, बढ़ बढ़ा है, तो उसकी वजह से हम लोग को इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ जाती है। देन उसके बाद प्रपोजल दिया गया एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ को, इसको अप्रूव भी किया गया था यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस कैबिनेट के द्वारा, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि ऐसी चीज़ें हम लोग को चाहिए। ज़रूरत क्या है, हम लोग को एक ठोस रूल्स की ज़रूरत है। और यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो थरूर जी हैं उन्होंने भी ट्राई किया था कि देखो कुछ इस टाइप का एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ है, इसको लाया जाए। 2016 में इसको ट्राई किया गया, लेकिन लोकसभा ने क्या किया, इस बिल को लैप्स कर दिया, क्योंकि लोकसभा डिसॉल्व हो गई, तो यहाँ पर लोकसभा के डिसोल्यूशन के साथ साथ ये बिल भी ख़त्म हो गया, ठीक है। तो पहले कोशिश इनके द्वारा भी करी गई थी कि एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ को इनेक्ट किया जाए, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप प्ले करेगा, क्योंकि आज के टाइम पर देख पाओगे हमारे पास कोई प्रॉपर एंड द ठोस रूल्स एंड रेगुलेशंस या फ्रेमवर्क्स नहीं देखने को मिलेंगे इस डिस्क्रिमिनेशन के रिगार्डिंग। देन उसके बाद चर्चा करी गई केरला की, तो केरला एक one of the best place बोला गया है, बेस्ट स्टेट बोला गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है। आज के टाइम पर यहाँ पे अगर हम बात करें तो इनकी जो पार्टी है उन्होंने काफ़ी हद तक फोकस किया है। खासकर 2019 के मैनिफेस्टो में बात करें, जो भी इलेक्शंस के टाइम पर मैनिफेस्टो होता है वहाँ पर भी डिस्क्रिमिनेशन के बारे में चीज़ें मेंशन थी। चाहे वो आप लोग हर इलेक्शन में देखोगे तो वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन को लेकर ये लोग चर्चा करते हैं, यानी कि एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ को लिए बात करते हैं और एंटी डिस्क्रिमिनेशन के रिगार्डिंग केरला आज के टाइम पर वर्क भी कर रहा है। जो स्टेट लेजिस्लेचर है वो अपनी पावर्स का इस्तेमाल कर सकता है under the entry eight of list third in the schedule seven schedule of the constitution.
ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जो सेवन शेड्यूल है संविधान का, वहाँ पर एंट्री एट के अंदर जो स्टेट लेजिस्लेचर्स है वो अपनी पावर को इस्तेमाल कर सकता है। ठीक है, आप कह सकते हो कि ये जो पावर का इस्तेमाल कर सकता है कि वो एंटी डिस्क्रिमिनेशन लॉ को बना सके, तो बाकी लोग भी ये काम कर सकते हैं, लेकिन केरला आज के टाइम पर करता हुआ नजर आएगा, तो बाकी स्टेट्स को भी यहाँ पर ये काम करना चाहिए। ठीक है, अगर हम बात करें कि जो केरला के अंदर जो है एक एंटी डिस्क्रिमिनेशन बिल लाया गया है केरला सरकार के द्वारा, ठीक है, ताकि जो है इस डिस्क्रिमिनेशन को रोका जा सके। और जो ये बिल है ये रोक लगाता है किस किस के ऊपर, एम्प्लॉयर्स हो गए, लैंडलॉर्ड्स, ट्रेडर्स, सर्विस प्रोवाइडर या private person performing public functions हो गए, पब्लिक अथॉरिटीज़ हो गई। ठीक है, इन सबको यहाँ पर ये रोक लगाता है कि ये लोग जो है ये भेदभाव क्रिएट ना करें या फिर ये कोई डिस्क्रिमिनेशन ना दिखाएं किस चीज़ के बेसिस पर, caste, race, ethnicity, descent, sex या फिर gender, pregnancy, sexual orientation, religious identity, tribe, disability, linguistic identity, HIV status, nationality, marital status, dietary preference, skin tone, physical appearance, place of residence, place of birth, age और एनालोगस कैरेक्टरिस्टिक्स, इन सब चीज़ों के प्रति यहाँ पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो। तो इस टाइप का बिल आया, इन्होंने कोई चीज़ छोड़ी ही नहीं है। तो ऐसा यहाँ पर स्टेप जो है अदर स्टेट्स को भी उठाना पड़ेगा, क्योंकि ये बिल काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप लोगों को डिस्क्रिमिनेशन रोकना है कहीं पर भी या फिर किसी भी स्टेट में। तो केरला का स्टेप काफ़ी बढ़िया है, केरला से हम लोग को यहाँ पर सीखना पड़ेगा और जो है यहाँ पर इस तरीके से वर्क करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पर ऑथर्स के द्वारा कहना है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे चर्चा है shaping a trilateral as Rome looks to the Indo Pacific. अभी क्या है देखो, ट्राइलेटरल के ऊपर चर्चा हो रही है। जो आर्टिकल है अगेन दो पर्सनैलिटी के द्वारा लिखा गया है, हर्ष वी पंत और मॉरो बोनविता। तो यहाँ पर बोनविटा नहीं बोनविता यहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे क्या है कि देखो एक ट्राइलेटरल बनाने की बातचीत करी गई है कि मतलब जैसे कि इंडिया हो गया, इटली हो गया और जापान हो गया, ये आपस में मिलकर काम करने चाहिए ताकि इंडो पैसिफिक के अंदर ये ज़्यादा एक्टिवेट हो और चाइना का जो एग्रेशन है उसको कम किया जा सके। क्योंकि जो इंडो पैसिफिक वाला रीजन है वहाँ पर आपको चाइना का जो एग्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आएगा। उसको टैकल करने के लिए इटली भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है हमारे लिए। यहाँ पर आप देख पाओगे एक बहुत बढ़िया साइन है इंडिया की जो आज के टाइम पर रिलेशन है वो ग्रो होती हुई नजर आएगी, खासकर इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के अंदर। ठीक है, और आज के टाइम पर ये जो बढ़ता हुआ रिलेशन है ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी है, जो कि वेस्टर्न नेशन से इंडिया बढ़ाता हुआ नजर आएगा। ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा भावुक हैं इस चीज़ के अंदर और जो है अपना जो अप्रोच है उन्होंने स्टार्ट कर दिया है इंडो पैसिफिक के अंदर। ठीक है, अभी यहाँ पे क्या है, इंडिया आज के टाइम पर जो ग्रोथ है इंडिया की इंडो पैसिफिक अफेयर्स के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा मतलब क्लियर हो चुकी है। और ये दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि इस रीजन के अंदर जो ये इंडो पैसिफिक वाला रीजन है यहाँ पर चाइना का एग्रेशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। ठीक है, और आप कह सकते हो कि इसी चीज़ों की वजह से जो चाइना का एजर्टिवनेस, ये जो इनिशिएटिव्स देखने को मिलते हैं, जो क्लैशेस होती हैं, उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर। उसी वजह से इंडिया को बहुत सारी जगह पर बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ मिलकर काम करना होता है। आज के टाइम पर आप देख पाओगे जो एक नया पुशबैक भी है चाइना के अगेंस्ट में, मतलब चाइना को इंडो पैसिफिक वाले रीजन में ढके, पीछे ढकेलने से एक हमारे पास स्टेप वो क्या है, वो है क्वाड। क्वाड के बारे में आपको मालूम होगा, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। इसके अंदर मेनली चार कंट्रीज़ हैं, वो है इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया। चारों कंट्रीज़ मिलकर आज के टाइम पर वर्क कर रही हैं। दोनों चारों कंट्रीज़ का मेन यहाँ पर गोल यही है कि जो है इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर एक तरीके से चाइना के एग्रेशन को ख़त्म किया जा सके और जो है चारों कंट्रीज़ मिलकर वर्क करती हैं। मालाबार एक्सरसाइज वगैरह भी कंडक्ट करवाई थी, आपको मालूम होगा। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। चारों कंट्रीज़ का मिलकर काम है ये जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है उसको मेंटेन करना, ठीक, साथ ही साथ जो पेंडेमिक का रिस्पॉन्स है उसके मामले में कोऑपरेट करना, पेंडेमिक से लड़ने के लिए चारों कंट्रीज़ मिलकर वर्क करें, तो इस टाइप का यहाँ पे ये क्वाड ग्रुप बनाए। लेकिन आज के टाइम पर एक नए ग्रुप के बारे में चर्चा हो रही है, वो है इटली का आउटरीच। मतलब इटली भी यहाँ पर शुरू हो सकता है, इटली भी यहाँ पर ऐड हो सकता है, इटली भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इंडिया, जापान के साथ साथ इटली, ये एक ट्राइलेटरल पार्टनरशिप काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। जो इनिशिएटिव है ये आ सकती है कुछ टाइम बाद और ये काफ़ी बेहतरीन होने वाली है, जहाँ पर एक यूरोपियन डायमेंशन भी इसके अंदर ऐड होने वाला है। अगर हम लोग बात करें इंडिया के जो रिलेशंस है, बायलैटरल रिलेशंस इटली के साथ, वो भी आपको काफ़ी हद तक अच्छे देखने को मिलेंगे। इटलियन गवर्नमेंट की बात करें तो एक तरीके से इनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं इटली के, वो है मारियो द्रगी, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर काफ़ी अटेंशन दिया है इटली के, इंडिया के साथ नेबरहुड के ऊपर। और उसके साथ यहाँ पर सेम टाइम जो इटली है एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्री बन चुका है और साथ ही साथ यहाँ पर इटली जो है आपको चाइना के अगेंस्ट में ये भी देखने को मिल पाएगा, जैसे जैसे चाइना की स्ट्रेटजी रहती है कंपटीशन को लेकर, कॉम्पिटिटिव इनिशिएटिव्स को लेकर, उसके अगेंस्ट में इटली भी है, ठीक है। तो अगेंस्ट में है तो मतलब कि इंडिया को कहीं ना कहीं ये सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा। दूसरा जो है चाइना का बहुत ज़्यादा अनफेयर चीज़ें देखने को मिलती हैं, अनफेयर प्रैक्टिसेस देखने को मिलती हैं, तो उन चीज़ों के अगेंस्ट यहाँ पर इटली देखने को मिलेगा और उसकी वजह से इटली भी यहाँ पर ज्वाइन कर सकता है इंडिया के क्वाड वाले रीजन को, और जो है इंडिया को एक तरीके से इंडो पैसिफिक वाले रीजन में पूरी तरह से सपोर्ट करने के लिए इटली आगे रहने वाला है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। देन उसके बाद आपको मालूम होगा हम लोगों को एक क्लियर स्ट्रैटेजी की स्ट्रैटेजी की ज़रूरत है। जो इटलियन साइड है, पहला स्टेप ये होगा कि एक ट्राइलेटरल रिलेशनशिप की तरफ हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। जो इटलियन गवर्नमेंट है उसको एक क्लियर इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी और जो है एक तरीके से अपना ऑब्जेक्टिव वगैरह जो भी है उसको इंडिकेट करना होगा। आवाज़ थोड़ी सी ख़राब हो गई है लगातार बोलते बोलते <laughs> तो थोड़ा सा मैनेज कर लेना। नाउ यहाँ पे क्या है, आज के टाइम पर आप देख पाओगे इटली की जो टेंडेंसी है to privilege the diplomatic action through the mechanism of the EU can be a resource for consideration the EU and India strategic relationship. मतलब कि जो इटली है तो इटली की वजह से जो यूरोपियन और यूरोपियन यूनियन और इंडिया है दोनों के रिलेशनशिप आपको देखने को मिलेंगे कि ये काफ़ी बेहतर तरीके से वर्क करेंगे, क्योंकि इटली अब इटली भी कहीं ना कहीं वहीं से आपको बिलोंग करता हुआ नज़र आएगा। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है, ये सारी चीज़ें हो गई।
फिर उसके बाद ये बोला गया एट the last जो ये ट्राइलेटरल कॉपरेशन है ये एक की है, ये काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर सकता है। इंडिया, इटली और जापान ट्राइलेटरल इनिशिएटिव जो है ये काफ़ी अच्छा ट्राइलेटरल इनिशिएटिव है जो कि इंडो पैसिफिक रीजन में बिल्कुल पूरी तरह से काम करेगा। इंडिया इटली के बायलैटरल रिलेशन एक तरफ, इंडिया जापान के बायलैटरल रिलेशन एक तरफ और प्लस ये तीनों कंट्रीज़ मिलकर एक तरफ, तीनों कंट्रीज़ जो है एक स्ट्रॉन्गर एक इनिशिएटिव लेकर आ सकती हैं खासकर इंडो पैसिफिक वाले रीजन में, ठीक है। अभी एक next G twenty leader summit होने वाला है इटली के अंदर अक्टूबर में और आप कह सकते हो वहाँ पर भी काफ़ी कुछ चर्चा होने वाली है। तो हम लोग देखेंगे आने वाले टाइम पे क्या-क्या सिनेरियो देखने को मिलता है और कैसे चीज़ें चलती हैं। फिलहाल इंपॉर्टेंट यही बोला गया है कि तीनों कंट्रीज़ को आ जाना चाहिए इस इंडो पैसिफिक वाले रीजन में वर्क करने के लिए, चाइना को टैकल करने के लिए। ओके, नेक्स्ट आज का लास्ट आर्टिकल, लास्ट एडिटोरियल बात करता है tapping on the potential of the youth. अब क्या है यहाँ पर खासकर एजुकेशन सिस्टम को लेकर, कोविड को लेकर बातचीत करी गई है। तो जो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे है इसको सेलिब्रेट किया गया ग्यारह जुल-, ग्यारह जुलाई को और ग्यारह जुलाई को हर साल ये सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बारे में ध्यान रखना है। इस पॉपुलेशन डे को पहली बार ऑब्जर्व किया गया था यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा 1989 में। इसका मकसद यही था कि देखो जो है लोगों का एक तरीके से सस्टेनेबल लाइफ होनी चाहिए। और आज के टाइम पर बात करी गई पॉपुलेशन की, तो फिर इंडिया की अगर हम बात करें, इंडिया की जो पॉपुलेशन है वहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा यंगर पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। और जो है एक तरीके से बोला यह गया है इस जो पैंडमिक है इसका काफ़ी बुरा इम्पैक्ट पड़ा है भारत की पॉपुलेशन के ऊपर। लगभग 253 मिलियन इंडिया के जो एडोलेसेंट पॉपुलेशन है वो आप देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट है, जिसके अंदर 62% जो इंडिया है इंडियन है उनकी एज 15 से लेकर 59 साल की देखने को मिलेगी। लेकिन ज़्यादातर एज वाले लोग 30 साल के आपको देखने को मिलेंगे, 30 साल से कम उम्र की, मतलब कि यंग एज की पॉपुलेशन आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। यंग एज की पॉपुलेशन जो कि इकोनॉमी के अंदर एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दे सकती है, लेकिन कंट्रीब्यूशन देने के लिए एक व्यक्ति को, एक व्यक्ति को हेल्दी और वेल एजुकेटेड होना चाहिए। लेकिन कोविड का इम्पैक्ट जो है इतना बुरा पड़ा है कि हेल्थ और एजुकेशन सिस्टम दोनों ही पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो वर्ल्ड बैंक ने बोला है एजुकेशन सिस्टम पूरी तरह से ख़त्म हुआ है इंडिया के अंदर खासकर, और ज़रूरत भी हम लोग को इसको थोड़ा सा स्ट्रेंथन करने की। साथ साथ वर्ल्ड बैंक ने यह भी बोला कि जो पब्लिक एक्सपेंडिचर है एजुकेशन सिस्टम पर वो इंडिया का काफ़ी कम देखने को मिलेगा, उसको आपको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा सा क्या, उसको काफ़ी हद तक इंक्रीज़ करना होगा, क्योंकि एक व्यक्ति के लिए एजुकेशन और हेल्थ ये दोनों ही चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं अगर उसको जो है कुछ लाइफ में करना है। तो इस एजुकेशन सेक्टर को थोड़ा सा ग्रो करना है। इंडिया के अंदर लगभग 32 करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि इस कोविड या लॉकडाउन की वजह से अफेक्ट हुए हैं, और 15.8 करोड़ जो है यहाँ पर आपको फीमेल देखने को मिलेंगी। नंबर ऑफ स्कूल गर्ल्स देखने को मिलेंगी जो कि इस कोविड की वजह से इम्पैक्ट हुई हैं। इनफैक्ट उनका ड्रॉप डाउन हो चुका है, स्कूल से निकाल दिया गया है और आप कह सकते हो कि आप उनको वापस से स्कूल भेजा भी नहीं जाएगा, ऐसी भी बहुत सारी रिपोर्ट्स यहाँ पे बताती हैं। तो जो है अगर हम बात करें कि जो गर्ल्स हैं तो उन गर्ल चाइल्ड हैं उनके ऊपर काफ़ी बुरा इफेक्ट पड़ा है।
उसके बाद जो ये पैंडमिक का इम्पैक्ट है एडोलेसेंस के ऊपर, ये काफ़ी ज़्यादा सीवियर देखने को मिलेगा। एक सर्वे हुआ था इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, उसने रिवील ये किया कि 65% जो एडोलेसेंट्स हैं दुनिया भर में वो उनके पास आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है पैंडमिक के टाइम पर, ठीक है। उन्होंने बहुत कम सीखा है इस पैंडमिक के टाइम पर। ऑब्वियसली बात है स्कूल्स कॉलेजेस बंद हैं और इनफैक्ट यहाँ पर यही लोग जो है काफ़ी हद तक एनजाइटी डिप्रेशन से भी लड़ते हुए नजर आएंगे। तो उसी के साथ यहाँ पर पॉलिसी मेकर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाती है कि आपको इन चीज़ों को बैलेंस करके चलना होगा, ठीक है। आपको टीचर्स का जो वैक्सीनेशन है उसको बढ़ाना होगा, एक सपोर्टिंग स्टाफ लाना पड़ेगा। स्कूल्स को आप ओपन कर सकते हो लेकिन एक अच्छे से एक सिस्टमाइज वे में आप ओपन कर सकते हो, चीज़ों को मेंटेन करते हुए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए, चीज़ों को मॉनिटर करते हुए आप ओपन कर सकते हो। ओडिशा एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल हो सकता है जहां पर स्टूडेंट्स को जो है मास्क वगैरह पहना के और फिजिकली डिस्टेंस में अच्छे से बैठाया गया है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाती है, तो दूसरे स्टेट्स भी यहाँ पर ऐसा स्टेप उठा सकते हैं। दूसरी यहाँ पर दिक्कत बताई गई है पॉवर्टी। पॉवर्टी भी यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से बढ़ती हुई आएगी इस पैंडमिक की वजह से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं। एक डेमोग्राफर हैं जिनका नाम है शिरीन जीजी बॉय, इन्होंने बोला है कि देखो जो चाइल्ड मैरिज है आज के टाइम पर एक आप कह सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेटजी है। एक बोला यही जाता है जो इसकी घर में परिवार में गरीबी है, ठीक है, गरीबी है तो गरीबी का यहाँ पर एक बहुत बड़ा स्ट्रेटजी आपको ये चाइल्ड मैरिज देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मतलब कि गरीबी गरीबी को कम करने के लिए क्या होता है, शादी कर दी जाती है बच्ची की छोटी सी उम्र में, ठीक है, कि हाँ भाई गरीब है हम लोग तो पहले यहाँ पर चाइल्ड मैरिज कर देते हैं। तो ये चीज़ें चाइल्ड मैरिज भी काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नजर आएगी। और इन आप कह सकते हो लॉकडाउन के अंदर जो चाइल्ड मैरिज है ये ऑब्वियस सी बात है, ये भी काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हुई है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने को गई। और चाइल्ड मैरिज के अलावा जो ये गर्ल्स हैं इनको और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं, जैसे ट्रैफिकिंग, अब्यूजिंग और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। स्पेशली यहाँ पर गर्ल्स की बात हो रही है, ठीक है। लेकिन हालांकि अगर पे हम बात करें जो प्रॉब्लम्स हैं ये कोई सॉल्व होने वाली, मतलब कि प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं, लेकिन उसके लिए हम लोग को ज़रूरत है कमिटमेंट लेने की और जो है काफ़ी इफेक्टिव स्ट्रेटजीज़ चाहिए हम लोग को इस चैलेंजेस को टैकल करने के लिए, जो कि स्टेप्स यहाँ पर आज के टाइम पर लिए जा नहीं रहे हैं। उसके साथ यहाँ पर कोविड की वजह से ग्लोबल क्राइसिस के बारे में चर्चा हुई है। कोविड ने जो है अफेक्ट किया है दुनिया भर में लोगों के यूथ को, कोलेब्रेशंस को और भी बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर अफेक्ट किया है। तो वो मतलब छोटी छोटी बातें हैं। अब देखो होता क्या है कि देखो मान लो कोई बच्चा है अभी तक स्कूल जा रहा था, उसको स्कूल में मिड डे मील्स मिल रही थी, ठीक है, खाना मिल रहा था। अब क्या हो रहा है, कोविड की वजह से गरीबी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं स्कूल भी बंद है जो कि स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, अब उनको खाना भी नहीं मिल पा रहा है। और आपको मालूम है न्यूट्रिशन और माइंड वर्किंग के बीच में क्या मतलब गैप होता है, मतलब क्या कनेक्शन होता है, मतलब न्यूट्रिशन की वजह से ही आप लोग जो है अपना माइंड जो है आपका काफ़ी ज़्यादा वर्क करता हुआ नजर आएगा। ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आज के टाइम पर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका कैलोरी इंटेक पूरा ही नहीं हो पा रहा है, ठीक है, वो लोग वहाँ के स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, ठीक है, कि स्कूल में वन डे मील आपको मिड डे मील्स प्रोग्राम चलाए जाते हैं, तो ये चीज़ें भी आपको नहीं देखने को मिलेंगी। न्यूट्रिशन और कॉग्निटिव स्कोर्स का एक बहुत बड़ा रिलेशन है, मतलब कि ब्रेन का बहुत बड़ा रिलेशन है।
तो पैंडेमिक की वजह से ये भी बहुत सारी दिक्कतें हुई हैं, ऐसी बात करी गई। और उसके बाद यहाँ पर गर्ल्स के रिगार्डिंग फिर से चर्चा करी गई है। गर्ल्स की अगर हम बात करें तो आपको देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा दिक्कत इनको भी देखने को मिलेगी। प्लस बहुत सारी स्कीम्स ऐसी भी चलाई जाती हैं जैसे कि टीचर्स जो हैं यहाँ पर आप कह सकते हो कि वर्क वगैरह कर सकते हैं। जो है अब यहाँ पर जो स्कूल क्लोजर है यानी स्कूल जो बंद हुए हैं इसकी वजह से बहुत सारी स्कीम्स के ऊपर इम्पैक्ट हुआ है, जैसे कि menstrual hygiene products to adolescents जो है डिलीवरी वगैरह करी जाती थी मेंस्ट्रुअल हाइजीन प्रोडक्ट्स की, उसके ऊपर भी कहीं ना कहीं आपको रोक देखने को मिलेगी। ठीक है, सैनिटरी नैपकिन्स जो डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं गर्ल्स को, ये भी स्कीम्स भी कहीं ना कहीं आपको नहीं वर्क करती हुई नजर आएंगी। तो ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। ये सब जो है कोविड का एक प्रभाव पड़ा हुआ है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। तो इसको टैकल करने के लिए हम लोगों को एक सबसे बड़ी बात अपने एजुकेशन सेक्टर, साथ ही साथ जो हेल्थ सेक्टर है उसके ऊपर पैसा ज़्यादा खर्च करना होगा, उसको थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना होगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इस आर्टिकल में बताई गई हैं। ओके, आई होप गाइज आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नाउ ये वाला जो आर्टिकल है ये है रीडर्स एडिटर, तो मंडे का ये आता है, इसको हम लोग डिस्कस नहीं करते हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं होता, ये नहीं पूछा जाएगा। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।